तो दोस्तों, भारत का सबसे Tallest और बेस्ट Wrestler Satnam Singh और WWE का monster Omos, इनकी अगर असल में फाइट होती है तो कौन जीतेगा? जी हाँ दोस्तों, आज हम टक्कर लगाने वाले हैं Omos और सतनाम सिंह की। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इस कंपैरिजन में कौन किस पे भारी पड़ता है। तो दोस्तों, सतनाम सिंह का पूरा नाम है सतनाम सिंह भमारा और Omos का पूरा नाम है जॉर्डन ओमोगबेलिन। दोस्तों, सतनाम सिंह की नेशनलिटी है इंडियन और Omos की नेशनलिटी है नाइजीरियन प्लस अमेरिकन। और दोस्तों, सतनाम सिंह और Omos के एज में भी ज्यादा डिफरेंस नहीं है, जहाँ पे सतनाम सिंह का एज है 26 और Omos का है 28। जी हाँ दोस्तों, सतनाम सिंह यहाँ पर Omos से दो साल छोटे हैं। फिर दोस्तों बात करते हैं मेन मुद्दे की, जो कि है इनका बैकग्राउंड। दोस्तों इनका बैकग्राउंड भी थोड़ा सेम है, जहाँ पे दोनों भी बास्केटबॉल प्लेयर हैं। लेकिन दोस्तों सतनाम सिंह यहाँ पे बहुत ही टॉप लेवल के बास्केटबॉल प्लेयर हैं, जहाँ पे इनको एनबीए में भी ड्राफ्ट किया गया था। और दोस्तों दूसरी तरफ Omos है बास्केटबॉल प्लेयर अपने कॉलेज लेवल के। तो दोस्तों ये तो हुआ इनका नॉन रेसलिंग चीजों का कंपैरिजन, जहाँ पे सतनाम सिंह Omos पे भारी पड़ते हैं। लेकिन अब बात करते हैं इनके प्रो रेसलिंग के रिलेटेड। तो दोस्तों सतनाम सिंह ने प्रो रेसलर बनने के लिए ट्रेनिंग ली है क्यूटी मार्शल से, जो कि है AEW nightmare factory में। और दोस्तों उन्होंने थोड़ी सी प्रैक्टिस की है WWE performance centre में भी। और दोस्तों आप में से कई सारे लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन सतनाम सिंह ने अपनी प्रो रेसलिंग की शुरुआत की है WWE से, जहां पे सबसे पहले WWE ने उन्हें बुलाया था ट्राई आउट के लिए और वहां पर कई महीनों तक सतनाम सिंह ने वहां पे प्रैक्टिस की है। दोस्तों प्रो रेसलर बनने के लिए सतनाम सिंह ने 2017 से शुरुआत की है, इसलिए उनके पास भी काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है प्रो रेसलिंग का और उनकी ट्रेनिंग भी काफी अच्छे कोचेस और ट्रेनर्स के नीचे हुई है। लेकिन दोस्तों इस मामले में Omos भी कम नहीं है, उनकी भी अच्छी खासी ट्रेनिंग हुई है WWE performance centre में, जहाँ पे इनकी कोच थे केविन नैश। और दोस्तों ट्रेनिंग से ज्यादा इनके पास एक्सपीरियंस है इन रिंग रेसलिंग का। फिर दोस्तों बात करते हैं इनके फिजिक की, जहाँ पे बहुत ज्यादा डिफरेंस आ जाता है। सबसे पहले तो इन दोनों में भी जो हाईलाइटेड पॉइंट है वो है इनकी हाइट। दोस्तों सतनाम सिंह की असली हाइट बताई गई है AEW की तरफ से सात फुट चार इंच। दोस्तों इनकी एक्चुअल हाइट बताई गई है सात फुट चार पॉइंट पच्चीस इंचेस और दूसरी तरफ Omos की हाइट है सात फीट और तीन इंचेस। यहाँ पे दोस्तों हाइट के मामले में तो सतनाम सिंह Omos पे भारी पड़ते हैं, लेकिन दोस्तों वेट के मामले में बहुत ज्यादा फर्क आता है। यहाँ पे दोस्तों सतनाम सिंह का वेट है 138 केजी और Omos का वेट है 183 केजी। और इसीलिए दोस्तों मैंने शुरुआत में Omos को WWE का monster बोला था, क्योंकि दोस्तों इनका वेट है बहुत ही ज्यादा, जिसकी वजह से काफी ज्यादा फर्क पड़ेगा इनके मैच में। इसलिए दोस्तों फिजिक के मामले में Omos सतनाम सिंह पे भारी पड़ते हैं। फिर दोस्तों बात करते हैं इनके रेसलिंग मूव्स की, क्योंकि दोनों के पास भी काफी अच्छे तगड़े रेसलिंग मूव्स हैं। दोस्तों सतनाम सिंह और Omos के मूव्स लगभग सेम हैं, जैसे कि दोनों भी डबल चोक स्लैम लगाते हैं, दोनों भी चॉप मारते हैं और बिग बूट भी देते हैं। सतनाम सिंह यहाँ पर डबल क्रॉस बॉडी भी लगाते हैं और Omos के पास उनका एक तगड़ा रेसलिंग मूव है जो कि पेंडुलम बैक ब्रेकर। इसीलिए दोस्तों रेसलिंग मूव्स में दोनों भी सेम है, लेकिन Omos थोड़ी सी ज्यादा टक्कर देते हैं सतनाम सिंह को। फिर दोस्तों बात करते हैं इनके एक्सपीरियंस की, जहां पे सतनाम सिंह ने 2021 को AEW ज्वाइन की है और उसके पहले वो 2017 से अपनी ट्रेनिंग कर रहे थे। दूसरी तरफ दोस्तों 2019 में ओमोस ने ज्वाइन की है WWE और तभी से उनके WWE परफॉर्मेंस सेंटर में ट्रेनिंग चालू हुई थी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर ओमोस के पास इन रिंग एक्सपीरियंस ज्यादा होने की वजह से यहाँ पे भी ओमोस ही सतनाम सिंह पे भारी पड़ेंगे। तो दोस्तों अगर कुल मिलाकर बात की जाए तो रेसलिंग एक्सपीरियंस और इन रिंग स्किल की वजह से ओमोस ही सतनाम सिंह पे भारी पड़ते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूं, सतनाम सिंह इतने लंबे चौड़े रेसलर होने के बावजूद उनकी मूवमेंट्स बहुत ज्यादा फास्ट है और इन दोनों में हमें उनके बॉडी में भी काफी ज्यादा ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिला, इसलिए जल्दी ही वो हमें बहुत ही ज्यादा डेवलप होते हुए दिखाई दे सकते हैं और वो दोस्तों जल्दी ओमोस पे भी भारी पड़ते हुए भी दिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। इन दोनों ही जायंट रेसलर्स के लिए इस वीडियो को एक लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye.